Hello students, welcome to CuCoLL. CuCoLL पे आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का क्लास। और आज की क्लास है class6 की, जो हमारी चैप्टर चल रही थी वो है Fibre to Fabric, उसी की कंटिन्यूएशन, ठीक है। तो Fibre to Fabric में हमने क्या पढ़ा था? पहले पहली बात हमने class6th में जो पढ़ा था वो है नेचुरल Fibre के बारे में, ठीक है, कहाँ से मिलता है सब कुछ, ये हमने सब कुछ देख लिया, ठीक है। आज हम देखेंगे कि यार्न जो हमें मिला ना, yarn, Y A R N, yarn, उस यार्न से हम fabric कैसे बनाते हैं। मतलब हमें ऐसे तो थ्रेड मिल गया, एकदम थिनर जो थ्रेड है वो हमें मिल गया, ठीक है। उससे हमें क्या मिलेगा? उससे हमें मिलेगा यार्न, ओके, यार्न। और यार्न को बुनना होगा, ठीक है, आइदर हाथों से या फिर मशीनों से या फिर बहुत सारे तरीकों से हमें उसे बुनना होगा। क्यों? क्योंकि एक अगर थ्रेड ऐसा हुआ तो उससे तो कपड़ा कभी नहीं बनेगा, है ना। तो इसीलिए हमें एक सूते की जगह एक, मान लो ये एक थ्रेड है, तो ऐसे कई थ्रेड, कई हजारों थ्रेड, लाखों थ्रेड मिला के एक हमारा बनता है fabric, ठीक है, ठीक है। यानी कि ये Fibre, फिर आता है यार्न, फिर आता है fabric. तो आज हम जानेंगे ये यार्न से fabric जो होता है ना, इसकी ही प्रोसीड्योर क्या है, इसके बारे में हमें क्या-क्या जानना चाहिए, ये सब हम आज जानेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की class. Yarn to fabric. There are many ways by which fabrics are made from yarn. यानी यार्न से fabric बनाने के बहुत सारे तरीके हैं। The two main process are weaving and knitting. अब वीव करना और नीट करना हम सभी लोगों को थोड़ा बहुत पता है। अब Knitting क्या होता है? हम Knitting देखे हैं, मतलब मान लीजिए किसी के घर में अगर सीनियर सिटीजन है, यानी दादी लोग हैं, तो उन्हें हम देखे हैं नीट करते हुए। नीट यानी कि ऐसे बुनते हुए हमने देखा है, ठीक है। तो वो एक प्रोसेस हो गया Knitting, ओके। और weaving तो हमें पता ही है कि बुन के हाथों से बुन, दोनों ही बुनने का ही एक टाइप है। तो वो कैसे होता है, हमें पिक्चर भी दिया गया है, प्रोवाइडेड है पिक्चर, तो वो सब हम आज देखेंगे। First is weaving.
In activity 2, you might have noticed that a fabric is made up of two sets of yarn arranged together. अब two sets of yarn का क्या मतलब है? Two sets of yarn का मतलब है एक सेट अगर इधर गया तो एक सेट इधर जाएगा, ठीक है, यानी कि एक इस तरफ एक इस तरफ। तो टू सेट्स ऑफ यार्न से ऐसे बुन के हम fabric बना सकते हैं, ऐसे बहुत सारा ऐसे, ठीक है। The process of arranging two sets of yarn together to make a fabric is called weaving. मतलब यही जो है टू सेट्स को इस तरफ से ऐसे ऐसे करने का, तो इसे ही हम कहते हैं weaving. क्या कहते हैं? Weaving. ओके, तो ये हो गया हमारा weaving फर्स्ट प्रोसेस, ठीक है, जो हम ऐसे क्रिस क्रॉस करके बनाते हैं उसे हम weaving कह रहे हैं। Let us try to weave some paper strips. अब पेपर स्ट्रिप को वीव करके हमें देखना होगा, तो ये इजी टू अंडरस्टैंड होगा, ठीक है। अब एक्टिविटी 5 में क्या कहा गया है? Take two sheets of paper of different colour. Different colour क्यों? अगर एक ही कलर हुआ तो फिर आप लोगों को दिक्कत होगी, मतलब जानने के लिए या फिर समझने के लिए या, या फिर मतलब कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, इसीलिए ये सेफ है कि टू डिफरेंट कलर लिया जाए, ठीक है। टू शीट्स लेना होगा, दो शीट्स लेना होगा आपको, और दो, अ, दो पेपर की जो शीट्स होती है वो डिफरेंट डिफरेंट कलर को आपको लेना होगा, ठीक है। Cut square pieces of length and Y equal to 30 centimeter from each sheet, यानी हर एक शीट को आपको एक मेजरमेंट दिया गया है, उसी मेजरमेंट के अनुसार आपको काटना होगा। Okay, now fold both the sheets into half, यानी कि बोथ जो शीट्स है उन्हें हाफ कर लीजिए। On one sheet draw lines as shown in the figure 3.12, यानी 3.12 पे देखिए आपको बहुत सारे पिक्चर दिया गया है, ठीक है। ए में, तो ए में क्या कहा गया है, ऐसे एक पेपर आपको लेना है और उसे सिर्फ आधा करना है, ठीक है, फोल्ड करना है, काटना नहीं है। अभी तक काटने के बारे में कुछ भी नहीं कहा गया है।
And on the other as shown in figure मतलब बी पे जो कहा गया है वो आप कर दीजिए, ठीक है। Cut both the sheets along the dotted lines and then unfold. Weave the strips one by one through the cuts in the sheets of paper as shown in figure C and D पे जो कहा गया है, ठीक है। Show the pattern after weaving all the strips. अगर हम ऐसे बताएँ तो मान लीजिए एक स्ट्रिप्स है ये वाला, ठीक है, डार्क कलर की जो है वो एक शीट्स है, ओके। ये हो गया हमारा एक शीट्स, ये नंबर वन है। और एक जो है वो हम ब्लैंक रखते हैं तो ये टू हो गया। अब इसे जब हम वीव करेंगे, यानी एक हमें इस तरफ लेना है और एक हमें इस तरफ लेना है, तो फिर एक हम इस तरफ ले लिए और जो नंबर टू है उसे इस तरफ, मतलब ऊपर, तो ऊपर अगर रख दे तो ये ऐसा दिखेगा, ठीक है। फिर इसके ऊपर, इसके ऊपर फिर हम जब डालेंगे तो फिर ऐसा दिखेगा, ऐसा। फिर यहाँ पे नीचे से जाएगा, फिर ऊपर, यानी कि एक क्रिस क्रॉस टाइप बन जाएगा, ठीक है। इजी आप मैट पे देख सकते हो, ये आपके घर के जो मैट है ना उस पे हम इजीली ये वाला वीविंग देखते हैं। तो ये हो गया हमारा weaving. In a similar manner two sets of yarn are woven to make a fabric. The yarns are much thinner than our paper strips. ये तो हम सभी लोगों को पता है कि हमने बस देखने के लिए, समझने के लिए पेपर स्ट्रिप लिया, ठीक है, इतना मोटा मोटा सा पेपर स्ट्रिप भी नहीं है, ये तो सिर्फ एक ड्राइंग है, ये भी इतना मोटा, देखो इतना मोटा, लेकिन यार्न जो है वो तो इतना मोटा नहीं होगा, वो एक पतली सी थ्रेड है, तो उसी के बारे में बोल रहे हैं। In a similar manner two sets of yarn are woven, यानी कि दो सेट्स ऑफ यार्न को हम, अ, ऐसे बुनते हैं, एक इस तरफ से जाता है, एक इस तरफ से जाता है, ठीक है। यार्न के बारे में भी सेम होता है, ठीक है। अब the yarns are much thinner than our paper strips, of course. Weaving of fabric is done on looms. The looms are either hand operated or power operated. अब ये लूम्स क्या है? लूम्स एक मशीन है, देखिए फिगर पे दिया, अ, गया है, फिगर 3.13 पे।
लूम्स क्या होता है कि एक मशीन होता है जिसे हम बनाते हैं, आइदर हाथों से बनाते हैं, मशीन को ऐसे खींच के ऐसे बनाते हैं हाथों से, और फिर मशीनों से, यानी कि बाई हैंड ऑपरेट करने की कोई ज़रूरत नहीं होता है, कोई अलग ही प्रोसेस होता है, उससे हम बनाते हैं, ठीक है। तो उसे हम लूम्स कहते हैं। तो ये हमने क्या जाना Weaving के बारे में। Weaving के बारे में हमने जाना कि ये एक टाइप होता है, ठीक है। यार्न से Fabric बनाने की दो टाइप है, आइदर Weaving और Knitting. तो हम Weaving के बारे में जान रहे थे। Weaving क्या है? टू सेट्स ऑफ यार्न हमें लेना होगा, ठीक है। Two sets of yarn opposite, place opposite direction, either one, एक अगर इस डायरेक्शन पे हो तो अनदर वन इज इस डायरेक्शन पे, ठीक है। तो ऐसे अगर हम बुनेंगे तो उसे हम कहते हैं Weaving, ओके। अब Weaving जो है वो हमने एक एक्टिविटीज के थ्रू, पेपर स्ट्रिप के थ्रू पहले समझा, फिर उसी प्रोसेस पे यार्न से Fabric होगा। और ये एक मशीन के थ्रू होता है, मशीन हमें यूज करना पड़ता है और वो मशीन होता है लूम्स। उस मशीन को हम कहते हैं looms, L double O M S, looms, okay. उस मशीन को हम कहते हैं लूम्स। तो ये हो गया हमारा Weaving. आप एक बार देख लीजिए, फिर हम शुरू करेंगे Knitting. डन, कंप्लीट। अब हम जानेंगे Knitting के बारे में। Knitting यानी ये भी वन टाइप ऑफ बुनना ही होता है, कपड़े बुनना, जो हम घर के, मतलब मान लीजिए पहले अगर घर पे भी आप लोगों ने ना देखा हो तो फिर टीवी सीरियल पे आप लोगों ने तो देखा ही होगा कि बुजुर्ग जो होते हैं, यानी दादी लोग या फिर ऐसे टीवी पे दिखाया जाता है, वो बुनते हैं ऐसे, आ, मतलब एक स्टिक होते हैं, दो स्टिक, उससे बुनते हैं, ठीक है। तो उसे ही हम कहते हैं Knitting. तो इसी के बारे में आज हम पढ़ेंगे, ठीक है, Knitting, okay. Have you noticed how sweaters are knitted? यानी कि स्वेटर कैसे बुना जाता है, क्या आपने देखा है? In knitting, a single yarn is used to make a piece of fabric. अब पहले हम क्या देखे थे, Weaving पे हम क्या देखे थे कि टू सेट्स ऑफ यार्न हमें चाहिए था, ठीक है, एक इस तरफ एक इस तरफ, टू सेट्स ऑफ यार्न, ठीक है।
लेकिन Knitting पे हम क्या देख रहे हैं कि ओनली वन पीस, मतलब only a single one is yarn is required, ठीक है। यानी कि ऊल की गोले तो आपने देखा ही होगा, तो ऊल की जो गोले है उसकी जो यार्न है वो तो सिंगल यार्न है और उसी सिंगल यार्न को हम बुन के एक स्वेटर बनाते हैं। तो इसीलिए यहाँ कहा गया है कि एक सिंगल यार्न ही चाहिए होता है। Used to make a piece of fabric. Have you ever pulled the yarn from a torn pair of socks? यानी सॉक्स से आपने कभी भी क्या पुल किया है ऐसे? What happens? A single yarn gets pulled out continuously as the fabric gets unraveled. यानी कि कुछ भी अगर आप सॉक्स क्यों, आप अगर स्वेटर या फिर मफलर ये भी हो तो अब अगर एक सिंगल यार्न, ठीक है, नॉट ना लगाया हो तो वो अगर खींचा जाए ना तो पूरी की पूरी स्वेटर और पूरी की पूरी मफलर सॉक्स जो भी है वो पूरा मतलब खुल जाएगा, पूरा बिखर जाएगा, ठीक है। तो एक ही सिंगल यार्न से बनता है ना वो, इसीलिए तो ये हमने देखा। अब क्या कहा गया है, socks and many other clothing items are made of knitted fabric. Knitting is done by hand and also on machine. यानी कि सिर्फ आपको प्रोसेस जानना होगा कि what is knitting and what is weaving, दोनों में डिफरेंस क्या है। दोनों में डिफरेंस है कि Knitting में हमें सिर्फ एक ही यार्न की ज़रूरत होता है और Weaving में हमें दो सेट्स ऑफ यार्न की ज़रूरत होता है, ठीक है। अब weaving and knitting are used for making different kinds of fabric. यानी कि different different kinds of fabric के लिए हमें जो रिक्वायरमेंट होगा, हमें अगर Knitting की ज़रूरत हुई या फिर हमें Weaving की ज़रूरत हुई तो एज पर रिक्वायरमेंट हम वो करते हैं, ठीक है। अगर स्वेटर बुनना हो तो हम Knitting प्रोसेस फॉलो करते हैं, अगर हमें कपड़ा या फिर कुछ सिलाई बुनाई करनी हो तो फिर हम Weaving यूज करते हैं। These fabrics are used for a variety of clothing item. यानी कि क्लोथिंग की जो जो आइटम होती है वो उन सारे में ये दो टेक्निक हम यूज करते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा क्या, Knitting एंड Weaving दो टेक्निक जिससे हम क्या करते हैं, जिससे हम यार्न से फैब्रिक बनाते हैं, ठीक है। अब हमारा जो चैप्टर है वो था Fibre to Fabric. तो हमने क्या देखा, Fibre देखा कि Fibre के टाइप्स देखा, कौन-कौन से टाइप्स के होते हैं, अब कहाँ से मिलते हैं और Fibre से कैसे यार्न बनते हैं। एंड देन हमने फाइनली देखा कि यार्न से कैसे बुन के फैब्रिक आ, मतलब रेडी किया जाता है, ठीक है। Fabric यानी जो भी क्लॉथ्स हम यूज करते हैं वो सब। ओके, अब हम क्या देखेंगे? अब हम देखेंगे हिस्ट्री ऑफ क्लॉथिंग मटेरियल्स, यानी हमारे जो भी मटेरियल्स है क्लोथिंग की, बहुत सारे मटेरियल्स है, हमने इसी चैप्टर पे जाना था, तो उसी के हिस्ट्री के बारे में हमें कुछ जानना होगा, ठीक है। क्या कहा जा रहा है? Have you ever wondered what materials people used in ancient time for clothes? Clothes के लिए एंशिएंट टाइम यानी कि प्रीवियस, बहुत प्रिमिटिव टाइम पे जब एकदम इतना एडवांस नहीं था, तब हम क्या यूज करते थे क्लॉथ्स के तरह? It appears that in those times people use the bark and big leaves of trees और animal skin and furs to cover themselves. यानी कि हिस्ट्री बुक में झांकिए आप लोग। हिस्ट्री बुक में हम जब पढ़ते थे कि एंशिएंट टाइम में क्या होता था, तो एंशिएंट टाइम में हमारा जो कपड़े थे, हम तो इतने एडवांस नहीं थे कि हमें Weaving भी आता होगा उसी टाइम पे, हम तो आग भी जलाना नहीं जानते थे, तब खाना खाना नहीं जानते थे, कुछ भी नहीं जानते थे। तो उस टाइम से धीरे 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 हम डेवलप हुए, ठीक है। तो आज की वक्त और तब की बात दोनों को मिक्स मत कीजिए, ठीक है। आज हम एकदम प्योर वेल एकदम बुने हुए कपड़े पहनते थे, पहनते हैं, लेकिन तब इंसानों की ये बुनते तो हम ही है, इंसान ही तो बुनते हैं, या फिर मशीन जो बनाया है वो तो इंसानों ने ही बनाया है। तो तब तो ना मशीन था ना नॉलेज, तो हम तब क्या यूज करते थे? हमने हिस्ट्री बुक में भी देखा कि हम तब बार्क यूज करते थे, या फिर जो फर होते हैं वो यूज करते थे, या फिर जो बड़े-बड़े पत्ते होते हैं ना वो, या फिर एनिमल्स को मार के उनकी जो स्किन होता है वो हम लपेट लेते थे, ठीक है। एकदम एंशिएंट टाइम की बात हो रहा है, ठीक है, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं हिस्ट्री, हमारे क्लॉथ्स की हिस्ट्री, इसीलिए पहले ये था। After people began to settle in agricultural communities, they learned to weave twigs and grass into mats and basket. यानी जब एग्रीकल्चर डेवलप हुआ, एग्रीकल्चर मतलब हम जब आ, खेती करने लगे तब ना हमने जाना कि वीव कैसे करते हैं, यानी ग्रास से या फिर ट्विग से फोल्ड करके वीव करके हम मैट्रेस, बास्केट, जो भी हमें रिक्वायरमेंट होता वो हम बनाने लगे, ठीक है।
Vines, animal flesh और hair were twisted together into long strand. यानी कि एनिमल हेयर जो होते हैं वो ट्विस्ट करके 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 लॉन्ग एक थ्रेड बनाया जाता था। पहले के समय की बात है ये, ठीक है। These were woven into fabric, यानी कि इनसे ही सोचिए कि पहले ये बुनाई सीख रहे हैं तब, फिर ना आया इतना डेवलपमेंट। पहले तो वो सीखेंगे बुनाई, तो वो सीख रहे हैं, तो उनके पास मटेरियल क्या है? उनके पास तो वही पत्ते हैं और ट्विग है, ग्रास है, और जो शिकार वो करते हैं उसी जो एनिमल्स होते हैं उनके हेयर होते हैं, ठीक है। तो उन्हीं से वो बुनना शुरू करते हैं। These were woven into fabrics, यानी कि फैब्रिक्स पे वो लोग वो, अ, वीव करते हैं। The early Indians wore fabrics made out of cotton that grew in the regions near the river Ganga. यानी कि गंगा रिवर के किनारे जो कॉटन उन्होंने उगाया है उसी कॉटन से वो लोग फैब्रिक्स बनाते रहे, ठीक है। पहले की जमाने की बात हो रही है। अब इतनी वेल मेंटेन्ड फैब्रिक नहीं, मतलब जैसे भी वो हेयर वीव करके बनाते हैं ना, वैसे ही उन्होंने कॉटन को वीव करके कॉटन के कपड़े बनाए। Flax is also a plant that gives natural fibers. In ancient Egypt, cotton as well as flax were cultivated near the river Nile and were used to making fabric. यानी कि ये गंगा, ये नील, ये नदी के किनारे फर्स्ट डेवलपमेंट होना शुरू हुआ था, तो इसीलिए ये दो नाम फोकस किया गया है, ठीक है। In those days stitching was not known, यानी कि हम तब स्टिच करना नहीं जानते थे। People simply draped the fabrics around different parts of their body, यानी कि जहाँ जहाँ उन्हें कपड़े की ज़रूरत होते हैं वो डायरेक्टली वहाँ रैप कर लेते थे। हमारे तरह ऐसे स्लीव चाहिए, ऐसे वो चाहिए, ऐसे बुनना उन्हें नहीं आता था, स्टिच करना भी नहीं आता था। Many different ways of draping fabrics were used. तो इसी तरीके से ड्रैपिंग के बहुत सारे तरीके वो लोग यूज करते थे उन दिनों में। With the invention of the sewing needle, people started stitching fabrics to make cloths. यानी कि जब से सुई धागा की इन्वेंशन हुई है तब से हम लोग स्टिच करना शुरू की है।
Stitched cloths have gone through many variations since this invention. यानी कि इस इन्वेंशन के बाद से ही स्टिच क्लॉथ की वैरायटीज हमें देखने को मिला। But is it not amazing that even today sari, dhoti, lungi और turban is used as an unstitched piece of fabric? यानी कि ये मतलब हमें बोल रहा है कि हाँ, हमने तब एक चीज़ किया था, वो ज़रूरत था, लेकिन वो कल्चर आज भी कुछ-कुछ ड्रेस पे हमें देखने को मिलता है जहाँ पे एक ही फैब्रिक होता है, नो स्टिचिंग, वो स्टिच करके कुछ भी कपड़ा नहीं बनाया जाता। धोती, साड़ी या फिर लुंगी या फिर टर्बन, ये सब अनस्टिच रहता है, एक ही लॉन्ग फैब्रिक रहता है। Just as there is a large variety in the food eaten all over our country, a large variety exists also in fabrics and clothing item. यानी कि हमारी कंट्री में ही देख लीजिए, हमारी कंट्री में जैसे खाने की बहुत सारी वैरायटीज होती है, रीजन वाइज, मतलब एक रीजन में कुछ अलग खाना पॉपुलर है तो किसी और रीजन में दूसरे वैरायटी का अलग खाना पॉपुलर है। ठीक उसी तरह कपड़ों की भी वैरायटी हमें देखने को मिलता है। एक रीजन में इस तरीके के कपड़े फेमस है, उस रीजन में वही कपड़े की प्रचलन है और दूसरे रीजन में कुछ अलग। तो ऐसे वैरायटीज हमें देखने को मिलता है। तो फाइनली हमें क्या कहा गया है, फाइनली हमें एक फ्लो चार्ट दिया गया है कि इस चैप्टर में हमने क्या सीखा। इस चैप्टर में हमने पहले देखा कॉटन रोल्स हमने लिया, ठीक है, कॉटन रोल्स, कॉटन पढ़ने के दौरान हमने कॉटन रोल्स लिया था। फिर उसे हमने क्या किया, कॉम्ब किया। तो कॉम्ब करने के प्रोसेस को क्या कहते हैं, कॉम्ब करने की प्रोसेस को कहते हैं गिनिंग। गिनिंग करने के बाद हमें क्या मिला, गिनिंग करने के बाद हमें मिला फाइबर। ओके, एकदम, अ, एकदम रुई जैसी फाइबर हमें मिल गया। फिर हमने क्या किया, फिर हमने स्पिनिंग किया। ओके, स्पिनिंग यानी स्पिन किया, ऐसे घुमाया। फिर हमें क्या मिला, फिर हमें मिला यार्न। ओके, फिर यार्न से हमने क्या किया, यार्न से दो प्रोसेस हुआ, ठीक है, यार्न से दो प्रोसेस, एक क्या, एक हुआ हमारा knitting and another one is weaving.
और ये दो करके हमें क्या मिला? फाइनली हमें मिल गया fabric. ओके, तो the chapter name fibre to fabric complete. क्या हुआ? पहले कॉटन रोल, फिर हुआ Fibre, और उस Fibre से मिला यार्न, और उसी यार्न से मिला fabric. ठीक है, तो ये हुआ कंप्लीट फ्लो चार्ट। तो ये हो गया आपका Fibre to Fabric चैप्टर खत्म। अगर इस चैप्टर पे कुछ भी प्रॉब्लम हुआ तो आप हमें बता सकते हैं। तो आज की क्लास यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास पे।